उत्तर प्रदेश में उपचुनाव के मौके पर राजनीति तेज है। बटेंगे कटेंगे की काट समा, समाजवादी पार्टी पीडीए से दे रही है। हमारे साथ बात करने के लिए कांग्रेस पार्टी के नेता और सहयोगी Surendra Rajput जी हैं। सुरेंद्र जी, बटेंगे कटेंगे, मुख्यमंत्री ने कहा हरियाणा में सरकार बन गई, यहाँ भी बात दोहराई जा रही है और इंटैक्ट करने की कोशिश है, लेकिन समाजवादी पार्टी के नेता और आप लोग कह रहे हैं कि पीडीए बचेगा, ये समाजवादी पार्टी कह रही है, आपको इससे इत्तेफाक रखते हैं?
न बटेंगे न कटेंगे, अब तो बांटेंगे भारतीय जनता पार्टी को, जिससे भारतीय जनता पार्टी जनता से कट जाएगी, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी सिर्फ और सिर्फ सांप्रदायिकता की राजनीति कर रही, विद्वेष की राजनीति कर रही है, बांटने की राजनीति कर रही है, जबकि देश जोड़ने से चलता है, बांटने से नहीं चलता। मुख्यमंत्री जी इस चीज को याद रखिएगा, इतिहास आपको बांटने और काटने वाले के रूप में याद रखेगा, न कि रोजगार देने वाले के रूप में याद रखेगा और महंगाई कम करने वाले के रूप में याद नहीं रखेगा। आप बांटिए काटिए, हम न बटेंगे न कटेंगे। और सच बात यह है, जो ऐसी बात करेगा करेगा वो जनता के बीच में पिटेगा।
आपको लगता नहीं कि इस उपचुनाव में सपा के सिंबल पर तमाम प्रत्याशी हैं, आप भले ही कह रहे हैं कि हम साथ खड़े हैं, लेकिन क्या वो मैसेजिंग आप कर पाएंगे? क्योंकि वही कवायद नजर आती है बीजेपी की तरफ से भी। कहा जा रहा है कि अलायंस इंटैक्ट तो है लेकिन नाम मात्र की।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी क्या कह रही है वो अपने घर को पहले देख ले। संजय निषाद मझवा की सीट उसकी जीती हुई थी और कटेहरी उसकी रनर अप थी। दोनों सीटें छीन करके जो निषाद पार्टी को जेजेपी बनाने की कवायद चल रही है, वो हमारे ऊपर कटाक्ष ना करें। आज की डेट में भारतीय जनता पार्टी को कटाक्ष करने का अधिकार नहीं है। आज की डेट में जो सीधी सीधी सी बात है, उत्तर प्रदेश में कांग्रेस पार्टी अपने पूरे मनोयोग के साथ नौ की नौ सीटों पर इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी जो सपा के चुनाव चिन्ह पर लड़ रहे हैं उनको जिताने में लगी है।
चलिए, दीपावली का पर्व है, देश भर में आज रोशनी की बात हो रही है, लेकिन पटाखों पर सवाल कर रहे हैं। तौकीर रजा ने बयान दिया है बाबा बागेश्वर के खिलाफ। उनका कहना है कि पटाखे जलाकर के प्रदूषण होता है, इस पर प्रतिबंध होना चाहिए। लेकिन बाबा बागेश्वर कह रहे हैं कि सनातन के पर्वों पर ही आपत्ति क्यों होती, चाहे होली हो दिवाली हो। आपका क्या कहना है?
चाहे तौकीर रजा हो और चाहे बाबा बागेश्वर हो, ना तो ये देश का प्रतिनिधित्व करते हैं और ना ही संपूर्ण समाज का प्रतिनिधित्व करते हैं और ना ही संपूर्ण धर्म का प्रतिनिधित्व करते हैं। इस तरीके की भाषा का उपयोग करने वाले जो भी धर्म गुरु हैं वो धर्म गुरु कम और सियासी गुरु ज़्यादा होते हैं। ऐसे गुरुओं की बातों पर बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए। हमारे दिवाली हो, होली हो, ईद हो, बकरीद हो, ये सांप्रदायिक सौहार्द के प्रतीक त्यौहार हैं और इनको परंपराओं के अनुसार मनाया जाना चाहिए और सारी की सारी व्यवस्थाओं को और कानून को ध्यान में रखा जाना चाहिए।
लेकिन सवाल हो रहा है तो सियासत तो होगी, उनका मानना है। तो आपको लगता है कि क्या सनातन हो या फिर दूसरे पक्ष के समाज के लोग ऐसे मुद्दे को क्यों तूल दें?
उनको टीवी में आना है, कैमरा बंद कर दीजिए, देखें उनको कोई पूछ भी ले तो।
सच बात यह है कि वो सिर्फ और सिर्फ अपनी प्रमुखता बताने के लिए, अपने चेलों में अपना प्रभाव जमाने के लिए इस तरीके की विनाशकारी और विध्वंसक जो समाज को तोड़ने वाली बात है वो करते हैं, जबकि साधु का, सन्यासी का, संत का, महंत का या मौलाना का या धर्मगुरु का काम समाज को जोड़ना होता है, तोड़ना नहीं।
तो कहीं ना कहीं इस मुद्दे पर भी सियासत तेज हो रही है और दूसरी तरफ उपचुनाव के मौके पर बटेंगे तो कटेंगे के इस नारे को काट के तौर पर भी विपक्ष एकजुट होता नजर आता है। लखनऊ से कैमरामैन रोहित के साथ अभिषेक मिश्रा, aaj tak.